दिल्ली के मुखे मंद्री अरविंद के जिवाल कुछ क्या रहें सुनता है अभी तक हम कहते थे कि सारी सरकारें एक दूसरे के ओपर आरोप लगाती थी राज्य सरकारें कहते थे किंद्र सरकार कुछ पैसा नहीं दे रही है किंद्र सरकार काम नहीं कर रही है लेकिन एक दूसरे के ओपर छीटा कशी करने से तो काम नहीं चलता ना हमें समाधान निकालना है और दिल्ली सरकार समाधान निकालने पे विश्वास रखती है पिछली साल दिल्ली सरकार ने समाधान निकाला पूसा इंस्टिट्यूट ने एक बायो डीकंपोजर बनाया है ये बायो डीकंपोजर क्या कहता है पहले तो हम ये समझने की पराली की समस्या क्या है धान की फसल लगबग अक्तूबर के महीने में किसान काटता है चुद दधान की फसल कटती है तो धान की फसल कटने के बाद इतना इतना तना उसका नीचे रह जाता है उसको डंठल कह लीजिए तना कह लीजिए उतना रह जाता है, इतना इतना तना नीचे जमीन पे रह जाता है इसको पराली कहते है इसके बाद किसान को थोड़ा ही समय मिलता है 20-25 दिन का समय मिलता है उसके बाद उसे गेहूं की बुआई करनी होती है तो समय बहुत कम होता है इस समय के बीच में किसान को इस तने को इस डंठल से मुक्ती पानी होती है तो किसान क्या करता है तीली जला के आग लगा देता है और ये सारी जल जाती है पराली सारी जल जाती है खेत साफ हो जाता है और किसान दोबारा गेमों के बुआई कर लेता है इसके वज़े से धुमा पैदा होता है अभी तक हम लोगों ने किसानों को टार्गेट किया जो किसान अपने खेत को जलाएगा उस पे पैनल्टी लगाई जाएगी सरकारों ने क्या किया दोश सारा सरकारों का है दोश किसान का नहीं है सरकारों को समाधान देना चाहिए था सरकारों ने समाधान नहीं दिया सरकारे दोशी है पिछली साल दिल्ली सरकार ने समाधान निकाला पूसा इंस्टिटूट ने एक बायो डीकंपोजर बनाया है बेहद सस्ता है उस Bio Decomposer को हमने दिल्ली में टेस्ट किया दिल्ली में 49 गाओं में 39 विलेज़ उन्तालिस गाओं में हमने 1935 एकर जमीन के उपर इस Bio Decomposer का छिड़काओ किया इस Bio Decomposer का छिड़काओ करने से जो डंठल है ये गल जाता है और गलने के बाद जमीन तयार हो जाती है दुबारा बुआई करने के लिए इस डंठल को काटना नहीं पड़ता इस डंठल को जलाना नहीं पड़ता इसके शांदार नतीजे आए तो दिली सरकार के Development Department ने उन सभी किसानों से बात की जिन्नों ने इसको इसको इस्तिमाल किया था सब बेहुद खुश थे फिर हम लोगों ने दिली सरकार ने एक Air Quality Commission बनाया है केंदर सरकार ने प्रदूशन से मुक्ती पाने के लिए तो हमने Air Quality Commission में Application फाइल की हमने का बई दिली ने अब समाधान दे दिया है जैसे हमने दिली सरकार में अपने सारे किसानों की मुफ्त सारे किसानों को मुफ्त हम लोगों ने Bio Decomposer का छिड़काव उनके खेतों पे कराया ऐसे ही आसपडोस के सारे राज्य सरकारों को निर्देश दिये जाएं कि वो भी अपने अपने किसानों के खेतों में मुफ्त Bio Decomposer का छिड़काव करे तो Air Quality Commission ने का बही आप कह रहे हो बड़ा अच्छा है इसका third party audit होना चाहिए कोई independent agency से audit कराओ तो दिली सरकार ने केंदर सरकार की एक agency से कहा web cause web cause केंदर सरकार की एक संस्था है हमारी नहीं है दिली सरकार का उस पे कोई control नहीं है web cause एक agency है केंदर सरकार की उसको कहा कि आप इसका audit कीजिए आप इसकी जाच कीजिए और देखिए कि जो दिल्ली सरकार ने ये बायो डिंग कप्डोजर का इस्तेमाल किया है क्या ये अच्छा है इसके क्या नतीजे है वैब कॉस की अब रिपोर्ट आई है उन्होंने पूरी अपनी जाँच कर लिये है उन्होंने जाँच लगबग चार जिलों के पंदरा गाहों में जाके उन्होंने 79, 89 किसानों से बात की और 89 किसानों से बात करने के बाद उन्होंने साफ साफ अपनी रिपोर्ट में लिखा है केंदर सरकार की एजंसी ने लिखा है कि बायो डिकंपोजर का इस्तिमाल करने से दिल्ली के किसान बेहद खुश है इसके जो नतीजे आए वो बड़े उत्साव वर्दके 90 प्रतिशत किसानों ने कहा कि 15 से 20 दिनों के अंदर उनकी पराली गल गई और उनकी जमीन तैयार हो गई अगली गेहूं के फसल बोने के लिए किसानों ने बताया कि पहले 6 से 7 बार गेहूं बोने से पहले 6 से 7 बार खेतों की जुताई करनी पड़ती थी बायो डिकंपोजर को इस्तिमाल करने से 1 से 2 बार जुताई करने से इक काम चल गया फाइदा हुआ बहुत खेतों में जो और गेनिक कारबन था उसकी मात्रा पहले से 40 प्रतिशत तक जादा मात्रा बढ़ गई आरगनिक कारबन भी बढ़ गया बायो डीकंपोजर को इस्तिमाल करने से वो पराली जो है वो एक तरह से खाद के रूप में कनवर्ट हो गयी और तो 40% तक वृद्धी हुई कारबन के कंटिन्ट में नाइट्रोजन की मात्रा 24 परसेंट को बढ़ गयी। जमिए उसमें मिट्टी में। बैक्टीरिया जो है, सात गुना बैक्टीरिया बढ़ गया। जो मिट्टी थी, मिट्टी के अंदर जो उपजाओ बेक्टिरिया होता है, जो उसमें फसल उगाने में मदद करता है, उसके अंदर बेक्टिरिया 7 गुना बढ़ गया, और फंगल, फंगस जो है, जो की फाइदा पहुँचाती है फसलों को, वो 3 गुना बढ़ गई मिट्टी की कॉलिटी जो है उसमें इतना सुधार हुआ कि गेहुं का अंकुरन 17 से 20 प्रतिशत तक बढ़ गया लगबग आधे किसानों ने ये स्विकार किया कि बायो डी कंपोजर को इस्तिमाल करने से जो डी एपी खाद है वो पहले ये लोग 46 किलो प्रति एकड इस्तिमाल करते थे वो घटके 36 से 40 किलो प्रति एकड हो गई मतलब फर्टिलाइजर खाद का भी इस्तिमाल कम हो गया खाद भी कम इस्तिमाल करनी पड़ी और ओवरॉल गेहुं की प्रोडक्शन बायो डी कंपोजर के इस्तिमाल करने से जब अगली गेहुं के फसल आई उसमें लगबग 8% की वृद्धी हुई है तो जैसे दिली के किस किसान खुश हैं अब दिली के लोग खुश हैं ऐसे ही आस्पडोस के राज्यों के किसान भी खुश हो सकते हैं अगर वहां के राज्य सरकारें भी बायो डी कंपोजर का इस्तिमाल करना चालो करें अगर केंदर सरकार राज्य सरकारों को बाधित करें कि वो भी करें केंदर सरकार से भी हमारी अपील है कि आप राज्जे सरकारों को कहिए कि अभी तक तो हम कुछ कर नहीं सकते थे अब तो कर सकते हैं अब तो समाधाना आ गया अब तो सल्वीशन है हमारे पास अब तो कर सकते हैं तो राज्जे सरकारों को कहा जाए कि अब पराली के लिए मदद कीजिए किसानों की सारे किसानों के बायो डीकंपोजर सारे किसानों के खेतों में कि राज्य सरकार फ्री में चिड़काव करा है इतना सस्ता है इतना सस्ता कोई भी राज्य सरकार करा सकती है वो फ्री में चिड़काव करा है सारी राज्य सरकारे और पुजारिश करूंगा कि वो विक्तिगत तोर पे इस मामले में दखल अंदाजी करें नमश्कार तो मुखिमंद्री अर्विंद केजिवाल को आप सुन रहे थे उन्होंने कहा कि पराली संकष के लिए किसान जिमेदार नहीं है किसानों को ना कोसा जाए दिल्ली में बायो दी कंपोजर का इस्तमाल किया गै किसान के उपर पराली को लेकर तमाम सवाल नहीं उठाने चाहिए। इसका जिम्मेदार नहीं है।